Please subscribe our YouTube channel Study Corner, press the bell icon and never miss any update.
Hello friends, welcome back to study corner. मैं चंदन आपके समक्ष उपस्थित हूं करंट अफेयर की एक और बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम दो हज़ार उन्नीस में जिन लोगों को Nobel Prize दिया गया है उन सभी को हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में इससे क्वेश्चन पक्का आएगा ही आएगा। तो यदि आप चाहते हैं कि आपका एक दो नंबर पक्का हो जाए तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अल्फ्रेड nobel जो थे वो स्वीडिश वैज्ञानिक थे और उन्हीं की याद में हर साल ये Nobel Prize दिया जाता रहा है। बता दें कि Nobel Prize कुल छः सेक्टर में दिए जाते हैं और वो क्षेत्र हैं चिकित्सा, भौतिकी, रसायन शास्त्र, शांति और अर्थशास्त्र, साथ में साहित्य भी। इन सभी छह सेक्टर में सबसे अद्भुत, अकल्पनीय, अविश्वसनीय कृत्य करने वाले व्यक्ति को Nobel Prize से सम्मानित किया जाता है। तो चलिए एक एक करके सबको देखते हैं और सभी व्यक्ति को याद भी करते हैं। सबसे पहला पॉइंट शांति का क्षेत्र। इस क्षेत्र में जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है वो व्यक्ति हैं अबीय अहमद अली। इनको इथियोपिया और इरिट्रिया देश के सीमा विवाद को खत्म करने और शांति के क्षेत्र में अहम योगदान देने के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। याद रखने के लिए अबीय और अहमद में हम वर्ड देखेंगे, दोनों वर्ड को जोड़ ले तो हम ऐसा कह सकते हैं कि अभी हम पढ़ रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, कुछ हम लोग पढ़ रहे हैं तो अभी हम पढ़ रहे हैं और आसपास कोई हल्ला करे तो हम क्या कहेंगे, देखो डिस्टर्ब मत करो, अभी हम पढ़ रहे हैं, कृपया शांति बनाए रखो। और ऐसा कुछ एक्सप्रेशन इमोजी के रूप में कुछ बोलेंगे हम, चुप हो जाओ, अभी हम पढ़ रहे हैं। तो आप समझ चुके होंगे अभी हम पढ़ रहे हैं, अभी अहमद अली शांत रहने के लिए कर रहे हैं, इसलिए शांति का क्षेत्र है, बिल्कुल रिलेटेड है, भूलने का कोई चांस ही नहीं है। नेक्स्ट है साहित्य यानी लिटरेचर, और इस क्षेत्र में जिन्हें सम्मानित किया गया Nobel Prize से वो व्यक्ति है पीटर हैंडके। इनका नाम आप ध्यान से देखेंगे तो इनका जो लास्ट का नेम है हैंडके, उसमें हैंड वर्ड लगा हुआ है। और हम सभी जानते हैं कि साहित्य का जो क्षेत्र है वो लेखन का क्षेत्र है, इसमें लेख पर फोकस किया जाता है। तो लेखन का है तो लेखन तो हैंड से ही किया जाता है, तो हैंड फॉर हैंडके और साहित्य का क्षेत्र है बिल्कुल रिलेटेड है। एग्जाम में जैसे ही देखिएगा आप तुरंत टिक कीजिएगा, पक्का हो गया एक नंबर यहाँ से। आगे बढ़े तो एक छोटा सा पॉइंट आपको बता दें कि दो हज़ार अठारह में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया, तो अब जाकर यह घोषणा की गई है और वो व्यक्ति है ओल्गा टोकर्कजुक। ओल्गा टोकर्कजुक दो हज़ार अठारह में दिया गया नाम। फिलहाल आप हैंडके याद रखेंगे, पीटर हैंडके, जिन्हें दो हज़ार उन्नीस में दिया गया। आगे है रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री, और इस क्षेत्र में इस बार तीन व्यक्ति को सम्मानित किया गया। नाम आप देख सकते हैं M Stanley Whittingham, John Goodenough, Akira Yoshino.
इन तीनों को याद रखना है केमिस्ट्री के लिए। सबसे पहले ध्यान केंद्रित कीजिए एम स्टैनली विथिंगम पे। यहाँ पे आपको एक वर्ड दिखेगा स्टैन और नली, जो कि हम सभी जानते हैं कि केमिस्ट्री का जो लैब होता है उसमें स्टैंड भी होता है और नली भी होता है। तो जैसे ही ये वर्ड देखेंगे तुरंत केमिस्ट्री तो याद आना ही है। तो अब ध्यान केंद्रित करेंगे जॉन गुड इन्फ पर। ये मैंने अलग अलग पढ़ा है क्योंकि ये तीन वर्ड मुझे दिख रहे हैं। एक तो जॉन वर्ड है, एक गुड वर्ड है और एक I N F इन्फ यानी कि इंफॉर्मेशन वर्ड भी छिपा हुआ है। तो हम सभी जानते हैं कि केमिस्ट्री पढ़ने से जो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है उसका हम दो यूज कर सकते हैं, एक गुड के लिए यानी अच्छे काम के लिए और दूसरा जान लेने के लिए। जान लेने के लिए कैसे? इसका जीता जाता उदाहरण है परमाणु बम। परमाणु बम इसी केमिस्ट्री का एक मतलब कि खोज है। इससे क्या होता है, जान जाता है। और गुड है क्योंकि इससे बहुत बेनिफिट भी हुआ है, जैसे दवाओं के रूप में लोगों का इलाज होता है। तो केमिस्ट्री से जो इन्फॉर्मेशन मिलता है वो गुड के लिए भी और जान लेने के लिए भी। इसलिए जॉन गुड इन्फ आपको देखना है और सब कुछ जो मैंने बताया है वो दिमाग में फिक्स हो चुका होगा, भूलने का कोई चांस ही नहीं है। अगला नाम देखिए आकिरा योशिनो। सिंपल सा इसमें कीड़ा वर्ड देख लीजिए। कीड़ा जो कि पत्तों को खा जाते हैं, ज़्यादातर पौधों को, फसलों को नष्ट कर देते हैं। तो इनको मारने के लिए फर्टिलाइजर यूज किया जाता है, वो रसायन शास्त्र के अंतर्गत ही आता है। तो कीड़ा समझ लिए जो कि पत्तों को खाते हैं, फर्टिलाइजर जिनको नष्ट करने के लिए लैब से बनाया जाता है केमिस्ट्री की सहायता से। तो ये तीन चीज़ें बहुत ही क्लियर है, समझ चुके होंगे। स्टैनली, स्टैन नली वाली बात, गुड इंफॉर्मेशन जान लेने वाली बात सब रसायन से, और कीड़ा समझ गए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अर्थशास्त्र, और इस क्षेत्र में भी तीन व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार मिला है, Esther Duflo, Abhijit Banerjee, Michael Kremer को। फ्रेंड, यहाँ पे एस्थर डफलो को और अर्थशास्त्र को रिलेट करना बहुत ईजी है। यदि आप एस्थर में से सिर्फ सौ हटा दें तो आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, ए थर, और यहाँ पे लिखा हुआ है अथर शास्त्र, अथर एथर, बहुत सिमिलर है। तो पक्का ये एक लेट हो चुका है, जैसे ही एग्जाम में देखेंगे आपका ये पक्का हो गया नंबर। और जब एथर और अर्थ की बात हो रही है तो क्यों ना यहाँ पे अर्थ लाया जाए, तो ये रहा अर्थ। चलिए अगला नाम पढ़ते हैं, अभिजीत बनर्जी का नाम। बनर्जी में दो वर्ड छिपा हुआ है, वन जोर अर्जी। हम सभी लोग मिल करके सभी से अर्जी लगा रहे हैं कि वन लगाइए, वन को बचाइए, वन वाली अर्जी वन अर्जी। तो जाहिर सी बात है कि ये मुहिम किससे रिलेटेड है, अर्थ से ही रिलेटेड है। वन वाले अर्जी अर्थ से रिलेटेड है, इसलिए अर्थशास्त्र अभिजीत बनर्जी। बहुत आसान था ये भी। अगला नाम देखिए माइकल क्रेमर।
ये भी देखिए बिल्कुल रिलेटेड है। अगर हम पृथ्वी पर वन लगाएंगे, अर्थ बचाएंगे, तो मेरा कल जो है बिल्कुल सुरक्षित रहेगा। मेरा कल मतलब माई कल, मेरा फॉर my, कल फॉर फ्यूचर, तो यहाँ से रिलेटेड है बिल्कुल। एथर अर्थ, वन अर्जी वन वाले अर्जी, ताकि पृथ्वी सुरक्षित रहे, अर्थ सुरक्षित रहे, तो माई कल भी सुरक्षित रहेगा। बहुत इजी था, याद रहेगा, भूलेंगे नहीं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। यदि ऐसा है तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी वीडियो डाले तो नोटिफिकेशन मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं। अब चिकित्सा है यानी medicine, और इस क्षेत्र में जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया वो व्यक्ति हैं William G Kaelin, Sir Peter Ratcliffe, Greg L Semenza. नाम थोड़ा सा सब कुछ टेढ़ा मेढ़ा मिल रहा होगा आपको, लेकिन आप बिल्कुल भी टेंशन बिना लिए सिर्फ छोटा सा वर्ड ढूंढ लीजिए और उसे रिलेट कर लीजिए, आपके एग्जाम में ऑप्शन दे करके सारे काम हो जाने हैं। यदि बात करें विलियम जी कैलिन की, तो इसमें मुझे यम वर्ड दिखाई दे रहा है। यम मतलब कि यमराज, और चिकित्सा तो आप जानते हैं कि डॉक्टर जो है भगवान के स्वरूप होते हैं, क्योंकि वो जीवन दान देते हैं, है ना। तो डॉक्टर हो गए जीवन दान देने वाले और एक तरफ हैं जीवन लेने वाले, दोनों एंटी एक जगह उपस्थित हैं, तो तुरंत आपको दिखेगा यमराज और डॉक्टर। क्लियर है। नेक्स्ट बात करते हैं सर पीटर रैटक्लिफ की। सर पीटर पढ़ने से ऐसा नहीं लग रहा है कि जैसे सर पे किसी ने पीट दिया हो या फिर सर पीट गया हो, मतलब कि सर पे चोट लग गया, हेड में चोट लग जाना। तो हम कहाँ जाएंगे? डॉक्टर के पास जाएंगे, medicine लेंगे, दवा कराएंगे। क्लियर है, कोई दिक्कत ही नहीं होगा इसमें। दूसरा देखिए ग्रेग एल सेमेंजा। ग्रेग को पढ़िए घेग, आप जानते हैं घेघा रोग होता है, थायराइड का प्रॉब्लम, तो थायराइड का प्रॉब्लम, घेग का प्रॉब्लम, वो भी medicine से रिलेटेड है, तो यहाँ भी फिर से हमारा हो जाएगा। फिर से देख लीजिए, मैं पूरा रिपीट कर देता हूँ। विलियम में यम वर्ड है, यमराज, डॉक्टर जीवन देते हैं, यमराज जीवन लेते हैं। सर पीट गया यानी चोट लग गया, तो हम डॉक्टर पर जाएंगे, medicine खाएंगे। ग्रे को कर दिए घेघ, और घेघ यानी थायराइड का कोई भी प्रॉब्लम होगा तब भी डॉक्टर के पास जाएंगे, medicine लेंगे, ठीक कराएंगे। <laughs> तो सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है, क्या भूल सकते हैं आप, बिल्कुल नहीं भूलेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो अब नेक्स्ट है फिजिक्स यानी भौतिकी, और इस क्षेत्र में भी तीन व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। व्यक्ति हैं James Peebles, Michel Mayor, Didier Queloz. यहाँ पे आप देखेंगे कि मिसोल है, मिसेल तो है ही नहीं, मैंने जानबूझ के किया हुआ है। रीजन क्या है मैं बाद में बताऊंगा, फिलहाल यहाँ फोकस कीजिए जेम्स पीबल्स पे। ध्यान दीजिएगा, पीबल्स में बल्स वर्ड है यानी कि बल, और हम सब जानते हैं कि बल फोर्स जो है सब कुछ फिजिक्स में है, न्यूटन का लॉ ई टी सी सब जानते होंगे आप, तो बल्स जो है वो फिजिक्स तुरंत याद आएगा। नेक्स्ट है मिसेल मेयर, लेकिन मैंने लिखा है मिसोल मेयर। यहाँ पे सोल का मतलब होता है आत्मा यानी कि भूत, और जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं भौतिकी जो है कहीं ना कहीं भूत की भी हम लोग पढ़ सकते हैं इसे, तो भूत और यहाँ पे सोल यानी आत्मा, सब कुछ यहाँ से फिर से हमारा क्लियर हो जाएगा, भूलेंगे ही नहीं। नेक्स्ट और पूरे वीडियो का लास्ट पॉइंट है डिडियर क्वेलोज।
देखिए, जैसा कि मैंने भौतिकी को भूतिकी कर दिया था, यानी भूत वर्ड निकाल ही लिए थे, तो यहाँ पे आपको डी डी आर में डर भी तो वर्ड दिख रहा होगा। भूत से डर, भूत वाली सोल यानी आत्मा, और भौतिकी का यहाँ पे बल, सब कुछ क्लियर हो गया। और एक और तरीका याद रख सकते हैं, देखिए किलोज को कर दीजिए किलोज, यानी कि कोई व्यक्ति वजन उठाता है तो उसमें कुछ ना कुछ वजन होता है, कितना किलो का है, किलोज, तो वजन का भौतिक इकाई किलो में होता है, सभी जानते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं हमारा मेहनत आपको यदि पसंद आया है तो जरूर लाइक कीजिएगा और हमें सपोर्ट करते रहिएगा, ताकि हम ऐसे एनर्जी से भरपूर रहें और आपके लिए वीडियो ऐसे लाते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन, आपका एग्जाम बहुत ही जाए, माँ सरस्वती कृपा बनी रहे।